अलो अब्रियोन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म पलेक्षाप्लस पर टीम की योर्षे मैं रमन मिश्रा, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज हम ग्रामेड विकास में, क्योंकि कल मैंने आपको पढ़ाया था कि क्रिसी और ग्रामेड विकास को लेकर भारस सरकार के द्वारा कौन-कौन सी योजनाय कब-कब चलाई गई उनके भी से मैं हमने बेदबत बात किया था तो जैसा कि आपको मालूम है, समुदाई विकास जो कारिकरम चले इन कारिकरमों में भारस सरकार का जो लक्ष बना कि ग्रामेड शेत्रों का विकास करना, विकास के साथ साथ रोजगार पैदा करना रोजगार के साथ साथ ग्रामेड शेत्रों में सिक्षा जगत को लेकर और स्वास्ट जगत को लेकर भी गवर्मेंट के द्वारा बहुत अलग-अलग इसकीम्स लांज की गई अलग-अलग जो आपके योजना है रही वो चालू हुई तो आज मैं बिसेश कर आपको बताने जा रहा हूँ कि स्वास्त जगत को लेकर के भार्ष सरकार के दौरा कौन-कौन सी योजनाएं चलाई गई है और कौन-कौन सी आपकी योजनाओं के लच्छ गया रहे आयाम क्या रहे उद्देस क्या रहा कौन सी योजना कब चालू हुई ठीक है इन सभी को हम लोग बहुत बेदवाद धंग से पढ़ने जा रहे हैं तो बहुत अच्छा सिशन ये भी आपका होने वाला है आप सारे लोग वीडियो को जब भी देखे अच्छे अच्छे कमेंट्स अच्छे अच्छे जो है जो चीज़े आपको सूचती है टीम के द्वारा जो कुछ प्रोवाइट किया जा रहा है हर एक बंदा टीम का आपके लिए जो महनत कर रहा है उनके लिए आप कुछ ना कुछ जरूर लिख कर जाए ताकि आपको हम आपकी जो कमेंट्स की सकारात्म कोर्जा है सभी को मालूम है कि यह जितने भी आपके वीडियोज आपको मिल रहे हैं वरतमान में यह सभी हमारे 10 प्लस कोर्स का हिसा है जिनमें सारे वीडियोज हम आपको निसुल्ख देते हैं कि आपको यह समस्थ्या नह रहे कि सर जी अब जो है लोगडाउन की इस्तित रही इस्तितियां बड़ी कमजोर हैं तो हम पढ़ाई कैसे करें ठीक अधिकतर भी द्यारती इस समय अपने घरों में हैं गाउं को वापस जा चुके हैं तो उन सभी के लिए परिक्षा प्लस की ओर से एक आप तोफ़ा समझे या हमारी एक कोसिस समझे जिसके लिए हम आप जो कुछ टीम के दवारा आप सभी के लिए किया चारा अगर आपको पीडियोफ चाहिए और अगर आपको हर एक क्लास की कोईश चाहिए तो भैया नाम मातर का सुलक है क्योंकि इसमें हमें इन्वेस्ट करना पड़ता है ठीक है और उसके लिए हम सहियोग्रासी तीन महीने के लिए आपको 499 में दे रहे हैं 499 में जितनी क्लासेश पढ़ाते सभी की PDF देंगे अच्छे आपको ये ढंग से बनी PDF होगी ताकि आप उसको लास्ट में प्रिंट भी करवा सकें ठीक है बाकी टीम के हमारे बहुत सारे प्रोग्राम चल ले हैं जिनमें अगर आपको नोट्स भी चाहिए टेस्टरीज भी च प्रेस्रीज मिल जाएंगे जिससे कि आप अपनी तयारी को और धार दे अगर आपको UPPSC प्री में बैठना है 20 में तो इसके लिए भी हमारे पास क्रेस्कोर्स है जिसमें हम सारी नोट्स दे रहे हैं एक गुडवत्ता पूरी नोट्स है अगर आपको ब्यूग की परिक्ष उसे जोड़ा भी होगा ठीक तो ऐसी योजना चल लए इसके बारे में जल्दी सुचना आपको दी जाएगे ठीक तो ये सारे प्रोग्राम हमारे रनिंग में होंगे आगे बरते हैं आज इन मुद्दों पर हमें बात करना है आज हमें पर्टिकुलर बात करना है कि स्वास क भारत सरकार ने क्या क्या कैसे कैसे आज तक कौन-कौन सी योजनाओं को चलाया है और उन योजनाओं को चलाने के पीछे लच्छ क्या रहा है ठीक लच्छी में कितना चीजे जो है हमारे लिए पॉस्बिल है जिन नजरियों को हमने लेकर उन योजनाओं को प्रारम किया उ स्वास्त सेवा में सबसे पहले ठीक है जैसे राष्टिय स्वास्त सेवा है रही सत्रा की बात करेंगे अनी चीजों की बात करेंगे वो सभी का समावेस इसमें होगा बहुत धंग से समझना तो सबसे पहले हम लक्षी योजना को लेकर प्रारम करते हैं इनी से सारी चीजों को हम यहां सुर्वात करते हैं, तो ध्यान दीजे सारे लोग, स्वास्तियों परिवार कल्यान से संबंदित जो यह उजनाये हैं, ठीक है, इनी उजनायों को आज हम कबर कर रहे हैं, एक कारिक्रम आपका चलाय गया था लक्ष कारिक्रम पूस्ता है, लक् लक्ष कारिक्रम घोसित किया गया, सुभारम किया गया, पूछेगा आपसे कि लक्ष कारिक्रम किसके लिए चलाया गया, तो गर्वती महलाओं की देखभाल के लिए कब चलाया गया, 15 मर्च 2018 को किस मंत्राले के द्वारा चलाया गया, तो स्वास्तियों परिवार का लिए मंत प्रसूती सल्ले चिकेसा कच्छ में गर्भती महिलाओं की देखभाल संबंती गुडवत्ता में सुधार करना इन सारी चीजों में कि जो आपकी सरकारी स्वास्त सेवाय चल लए हैं जितने भी आपके महिला अस्पताल हैं जिला अस्पताल जो होते हैं उनमें पूरु स्कूल लेकर भी है महिलाओं को भी लेकर है तो वहाँ पर गर्भती महिलाओं में जब ये देखा जाता कि प्रसूत जो ग्रेह बने हैं आपके लेवर रूम जिनको आप जानते हो या फिर प्रसूत जो सल्च के सक अच्छ है जहां पर आप्रेशन से जो है बच्चे पैदे किये ज सिसू और सफी गर्वती महिलाओं इसके इंतरगत आएंगी ये इस कारिकरम से प्रसूती ग्रह प्रसूती सल्च किसा कच्छी प्रसूती गहन देखभाल इकाई जिनको आप आई सीउ बोलते हैं और उच्छ निर्भरता इकाई हो जिनको यस्डियू नाम दिया जाता है गर आस्वस्ता आपको मिलेगी मात्रुवासिस में वह समान पूर्ण मात्रुत देखभाल की सुविधा होगी प्रसूती कच्छ और प्रसूती जो सल्च किसा कच्छ है इसकी गुडवत्त्रा में सुधार का जो आकलन है ये गुडवत्ता आस्वासन मानकों के माध्यम से सारी चीज़े की जाएंगी ये जो संसाय है ठीक है इनका एक स्टेंडर्ड है मानक क्या है 90 प्रसत असी प्रसत और सत्य प्रसत से अधिक अंग प्राप्त करेंगी क्रमसा प्लैटिनम गोल्ड और सिल्वर बैज इनको प्रदां किया जाएगा इनको जो है जो है थोड़ा सा क्या किया जाए, मोटिवेट करने के लिए लक्ष कारिक्रम के द्वारा प्रसूती के दोरान होने वाले देखभाल को प्रभावी बनाने के लिए Medical College Hospital अस्तरपर समर्पेद प्रसूती गहन देखभाल एकाई ओ और जिलाअस्तरपर किसका जिलास पर जो जिलास पतल होते हैं इनमें प्रसूती उच्च निर्भरता इकाईयों की ये सपना की जाएगी ठीक है इनको संचाली तिया जा रहा है आगे पड़िये इच्छा इसका जो है संदर्व क्या रहा लक्षित संदर्व क्या मिलेगा ये जो लक्षि है भाईया एक भविश्यों मुखी कारिक्रम है भविश्यों मुखी कारिक्रम है इसकी सहायता से मात्र 18 मां में कितने दिन में 18 मां में प्रसूती सल्लेचिके साथ अथा गर्वती महिलाओं के साथ साथ नौजाद सी सोकी देखभाल में गुडवत्तापूर्ट सुधार अपेक्षित है भावी है भारत में मात्र जो मृत्तुदर है इसको कम करने के लिए इस इसको बिसेस रूप से और जो सिस मृत्तुदर है इन दोनों में कंट्रोल लाने के लिए इसको किया गया था अब हम पढ़ते हैं राष्टिय स्वास्त नीती 2017 क्या रही है ये सारे मुद्दे आपके करिंट के भी हैं तो करिंट में भी फायदा देगा और साथ ही जैसे योजनाओं में जहां भी योजनाओं के सवाल होंगे वहाँ ये आपका काम करेगा 15 मार्ज 2017 को मोधी कैबिनेट की अधिस्टा में जो है कैबिनेट की डिसिजन के द्वारा राष्टिय स्वास्त नीती 2017 नेशनल हेल्थ पॉलिसी 17 को अनमोधित किया गया या नीती सारभावमिक स्वास्त कबरेज़ को प्रदान करने तता वहनिये लागत पर गुडवक्ता युक्त स्वास्त देख्भाल सेवाओं को उपलब्द करने के लिए लक्षित है किसके लिए चलाएंगे हर जगे पर गुडवक्ता पूर्ड स्वास्त देख्भाल सम्मंदित सेवा मिले सभी को अगी जी समझे इसका उद्देश क्या रहा सभी शेत्रों में स्वास्त समंदित स्थित में सुधार ठीक है सार्जनिक स्वास्त शेत्र द्वारा प्रदित जो निवारक है प्रोजसाहत है उप्चारात्मक है इन सभी चीजों में क्या करना था गुड़ात्मक सुधारियों बिस्तार करना था इसके उद्देश क्या रहे हैं इनको समझ लीजिए इनके उद्देश ही 2017 वाली जो रही इसके लिए अनेक मदिकाली लक्ष बनाए गया है कि इनको हमें अचीव करना है पहली चीज़ तो आईए जीवन प्रत्यासा और स्वस्त जीवन को क्या करना है हमें कहीं न कहीं प्रत्यासा है इसको बढ़ाकर 70 वर्ष करना है प्रजेंट में किनना है सरसट दसमल 5 है यानि कोई वेकती साड़े सरसट आउसत है अपने हाँ उम्रे तक जीता है इसको 70 पर ले जाना है दोजार पचीस तक राष्टी यो मुपराष्टी ये स्तर पर कुल प्रजनन दर जो कम कर 2025 तक 23 प्रती हजार लाना है कितना 23 प्रती हजार यानि एक हजार पर 23 केवल सी सुग की मृत्त हो इसको करना है तो था मात्र मृत्युदर ठीक है इसको वर्तमान अस्तर से घटा कर 2020 तक कितना 100 प्रती लाग के अस्तर पर लाना है कि एक लाग पर जो मात्रु की मृत्त ह वो एक लाग पर आपकी सो रह जाए। इसको आप AIDS के नाम से जानते इसको 90 रेशियो 90 रेशियो 90 ये क्या है इसके बैस्विग लक्ष को प्राप्त करना था। अगली चीज दोजार अठारा तक कुष्ट रोग वर्स दोजार सत्रा तक काला जार जिसको काला जुर बोलते हैं हाथी पाओं का उन्मोलन करना इस इस्तित को बनाये रखना। जो 6 रोग है टीवी टीवरकलोसिस इसके नए मामले में 85 प्रस्ट से अधिक की रोग मुक्तिदर ठीक है प्राप्त करना उसे बनाये रखना। ये सारी चीजे रही दोजार पचीस तक ये पूछा भी था ठीक है पिछली बार में ध्यान दखिए जो द्रिश्ट हिंता की व्यापता को घटा कर 0.25 प्रती हजार के अस्तर तक लाना था इससे ग्रस्त रोगयों की संख्या को वर्तमान अस्तर से घटा कर एक तिहाई करना ठीक है ये सारी चीजे रही और ये पूछा भी था आगे बढ़ते हैं तो ये सारी डाटा जितने भी ये बहुत इंपर्टेंट ही इसको ध्यान लखना कोई भी परिक्षाब देने जा रहे हैं उन सभी में इन से सीधा सवाल पूछता है और पूछेगा हिर्दे भाहिका ज स्वास्त सेवाओं का कबरिज देखें तो 2025 तक मौझूदा सार्जनिक जो स्वास्त सुविधा है इनके उपयोग में 50 प्रसत तक ब्रिद्ध करने का लक्षी रखा गया है साथी साथ 2025 तक एक वर्स तक के 90 प्रसत से अधिक 900 का पूर्टिया प्रतिरच्छन सुनिशित करना है दोजार पचीस तक राष्टियों मूब राष्टिय अस्तर पर परिवार नियोजन की 90 प्रसत से अधिक आवस सकताओं की पूर्टि करना है अगर परिछित्री लक्षी देखें तो 2020 तक 15 प्रसत तमभाकू उपवोग के मामले में और 25 तक 30 प्रसत तक की कमी लाना है उप स्वास्त वित्त को लेकर अगर बात करें तो आप जानते हो स्वास्त वित्त जीडीपी जो है सकल गरेलू उत्पाग जो है इसके 1.15 प्रसत से बढ़ा कर 2025 तक इसको धाई प्रसत करना है ठीक है जीडीपी का स्वास्त सिवाओं पर खर्च धाई प्रसत लाना है कब तक 2025 त करते हैं राज्यों के स्वास्त छेतर पर बेग को बढ़ा कर 2020 तक उनके बजट का आठ प्रिस्ट से अधिक करना है मानों संसाधन स्वास्त इसमें आपकी ऐसी चीज़े हैं एक तो यह याद रखना कि 2025 तक उच्छ प्रात्मिक्ता वाले जिलों में IPHS मानदरंडों के अनुरूप जनसंख्या अनुपाद में सामदाइक स्वास्त स्वायम सेमकाओं की संख्या को बढ़ाना है स्वास्त प्रबंदन सूचना में इसमें सारजनिक स्वास्त की दृष्टी से माहतपूर रोगों का पंजीकरन प्रणाली अस्थापित करना है यह प्रियास गवर्मेंट के द्वारा होगा अगली बास समझे इसमें और जो तथिये जिनसे आपसे सवाल बूच सकता है ठीक है इस नीती में गैर संचारी रोग जो संक्रमण आपके नहीं फैलने वाले होते हैं इन रोगों को बिसेश का लक्षित किया गया है कि इनको हम लोग रोगे ठीक है अगली चीज समझे जो मातपूर है उनी को हम बताते हैं अगला है 2000 राश्टी जनसंख्या नीती 2000 क्या रही इसको जानी है जनसंख्या नीती है समझे इसको ढंग से बारत में जनसंख्या नियंतरण का प्रयास स्वतन्तरता के समय से ही की जारा वर्तमान वो वर्स 1952 में भारत परिवार नियोजन कारिक्रम कब 1952 की सुरुवात करने वाला बेसु का पहला देश बना सबसे पहले इंडिया में लागो हुई और पूस्ता भी ये परिवार नियोजन कारिक्रम भारत में कब चालू हुआ वर्स 1956 में केंड्रिय परिवार नियोजन बोर्ड अस्थापित हुआ कब 1956 में जिसने बंदिकरण पर बंदिया करण पर बल दिया इस क्रम में राष्टिय जनसंख्या नहीं थी 1976 घोसित की गई जिसके अनुसार क्या था कि जो आपकी ये छठी पंचवर्सी है उजना रही इसके अन्त तक जन्वदर को घटा कर 25 प्रतिहजार करना था आगे चलकर वर्स 1977 में परिवार नियोजन का नाम बदलकर परिवार कल्याड कर दिया गया ठीक 1977 में अगली चीज क्या रही पिछली जनसंख्या नीत वह तमाम प्रियासों की खामियों का निरिष्ण करते भिए 15 परवरी 2000 को राष्टी जनसंख्या नीत घोसित की गई पूस्ता है राष्टी जनसंख्या नीत कब घोसित की गई तो ये 2000 में वो भी 15 परवरी को समझ गई इसके aim क्या क्या रहे, उद्देश क्या क्या रहे, अल्ब कालिक उद्देशियों में अगर देखे, कि इनके अल्ब कालिक उद्देश क्या हूए, मलब छोटे छोटे, पहली चीज तो आई, निरोधिकर, सास्त देख भाल, अन्नी में देखिए, अवस सापना निर्माण, और तमाम ऐसी चीज़े रही जिनको यहाँ पर बढ़ाया गया मद्यकालिक उद्देशी में ध्यान रखना जो टोटल फर्टिलिटी रेट है टी एफार है इस टोटल फर्टिलिटी रेट को वर्स दो जार दो के 2.6 की तुल्ला में वर्स दो जार दस तक इसको 2.1 तक लाना था ठीक है? इसको 2.1 तक लाना था ये चीज़ ध्यान लगना दीर्ग कालिक उद्देशी क्या है? दो जार सत्तर तक पूर्व में यह लक्ष वर्स दो जार पैतालिस था कि एक इस्तिर जनसंख्या का अस्तर प्राफ्त करेंगे हम सत्तर तक अपनी जनसंख्या को इस्तिर कर देंगे ये चीज़ को सी सही जो की आर्थिक संप्रेद्ध सामाजिक विकास तथा पर्यावरण सुरच्छा के अनुरूप हो अब इसके लक्ष क्या रहे राष्टिय जनसंख्या नीद के समझे मातर्त जुम्रेत दर रहे इसको प्रती एक लाख प्रशो जीवित जन्मों पर सौ से कम करके स्तर पलाना सी सुम्रेत दर को प्रती एक हजार जीवित जन्मों पर तीस से कम करना टीके दवारा रोकी जा सकने वाली बिमारियों के विरुद सभी बच्चों में प्रत्रेच्छन को बढ़ाना जो प्रजनन नियंत्रणियों गर्व निरोध के लिए विभिन विकल्पों के विशे में जानकारी वास्यमाओं तक सभी विक्तियों की पहुँच को आसानी से बढ़ाना ये सारे इसके लक्षिर है लड़कियों की विवाहई को 18 के वर्स करने के बाद प्रोच साहित करना अभी इस पर बात चल ला है कुछ दिन पहले आपने नियूज में देखा होगा कि गवर्मेंट फिर से जो है जो एज आपकी है जो आयू होती है लड़कियों की जो 18 वर्स अभी मानक है परिवार कल्याण मंत्रा ले पहले ये जानी है इसके द्वारा देश के सात राज्यों के सरवाधिक प्रजनन्दर वाले 145 जिलों में प्रजनन्दर में कमी लाने के लिए मिसन परिवार विकास कारिकरम आरम करने का फैसला कव 16 में किया गया या मिसन सात राज्य कहां कहां एक तो अपना यूपी रहेगा ही जानते ही हो दूसरा बिहार हो गया तीसरा राजस्थान चोथा मद्ध प्रदेश छतीजगर जारखंड और असंग के 145 जिलों में प्रजनन्दर में कमी लाने के लिए इसको प्रारम किया गया प्रेदी के जो आकड़े प्राप्त है ये संतोष जनक इस्थित प्रदर्शित करते हैं एक क्यान नवे में जनसंख्या प्रेदेदार हमारी 30.87 प्रजशत थी कितनी 30.87 जो वर्स 2001 में 21.54 प्रजशत जबकि 11 में ये कम होकर 17.7 प्रजशत रहे गई 17.7 परजशन रहे गई तो जाहिसी बात है भईया 23 से 17 आगी तो बहुत बड़ा हो गया लक्षी अमारा मिला 2011 का आकड़ा अगर आप देखो गए तो 77 दर में आपको बढ़ोतरी मिलेगी 20 कर महिला साचरता दर में देश की 73 प्रजशत जनसंक्या अपने यहां साक्षर है 73 परजशन भारत में महिला साचरता 46 दस्मल वो 64 दस्मल 6 प्रजशत है और जनगरना 11 के अनुसार भारत के लिंगानपात में भी बढ़ोतरी दर्श की गई जो महिलाओं की मजबूत इस्तित को दर्शाता है वरतमान लिंगानपात 11-1 के मुकाबले से 933 से बढ़कर 943 लिंगानपात के सकारात्मक पहलू के साथ सार नकारात्मक संकेत किसमे सी सुलälletगानपात वो भी बाली का सी सुल 1995 में कमी दर्श दखने को मिल थलती है आगे बड़ते हैं ये जो जनग्या नीति है अभी भी इसमें बहुत सारी सुधार हम में बाकी है ट्क तो जहां से सवाल बूद सकता है उन पर डिस्कस हो गई अब राश्टिय महिला नीत 2016 पड़ लीजी, ये क्या है, राश्टिय महिला नीत क्या है, समझजे एस सेच को, attach दसक पूर्ब 2011 बें के राश्टिय महिला ससकती करण नीती तयार की गई, राष्टिये महिला ससक्तिकरण महिलाओं को अपने पैर पर खड़े करने के लिए ठीक है इसका तहट क्या किया गया आर्थिक योंग सामाजिक नीतियों के माद्यम से महिलाओं के संपूर विकासियों ससक्तिकरण का लच्छी रखा गया ठीक और ये जो रही इसके निराकरण के लिए 17 मही 2016 को राष्टिये महिला नीति 2016 का प्रारूप हितधार को की टिपडियों परामर्सिये तुझारी किया गया लक्ष क्या रहा आखिर इस नीति का ध्यान रखिये महिलाओं के लिए एक ऐसा सकारात्मक सामाजिक सांस्कृतिक आर्थिक और राजनीतिक माहूल तैयार करना जिसमें महिलाओं अपने मूल अरिकारों को प्राप्त कर सके ठीक है ये लक्षी रहा उद्देशी एक ऐसा अन इन सभी चीजों को लेकर करना था सारे उद्देशे को इनी को लाना था ठीक है अगली चीज समझे इसमें जो प्राप्तमिक्ता छेत्र थे किन-किन छेत्रों में प्राप्तमिक्ता दर्ज की गई इन चीजों को समझ लीज़े ठीक है देगो भाई जहां से सवाल बनने है मै उतना पढ़ा रहा हूं कि मुझे आपको सफल बनाना है ठीक है ग्यानी नहीं बहुत ज़्यादा बहुत ग्यानी बनने पर भी दिक्कत है जहां से सवाल बना है जो ट्रेंड है मैं वो चीजे बता रहू समझो इसको इसमें प्रात्मिक्ता किन-किन शेतरों को दी गई खादी महिलाओं के खिलाब जो हिंसा चल लएती इनमें भी रोग लगानी थी इन सभी के लिए पूरे प्रियास किये गए थे ठीक है और महिला सुलब परियावरण का निर्माण करना था परियावरण और जलवायू परिवर्तन के कारण महिलाओं की जो सूप भेदता थी इन जिर रहूंगा तब तक इस वीडियो को अच्छे च्छे कमेंड के साथ जरूर दे कर जाएं मस्ती से पढ़ें टेम परिक्षा प्लस आपके लिए बहतर